नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 10 मई सोमवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान-जोधपुर-बीकानेर की बड़ी खबरें। राजस्थान सरकार ने सोमवार से लागू हुए लॉकडाउन के दौरान मजदूरों का पलायन रोकने के लिए विशेष गाइडलाइन जारी की है। इसमें मजदूरों को फैक्ट्री या कार्यस्थल तक आने जाने के लिए पास देने की व्यवस्था की गई है। साथ ही फैक्ट्री मालिकों से स्पेशल बस चलाने के लिए निर्देश दिए हैं। गृह विभाग ने रविवार रात इस संबंध में आदेश जारी कर दिए हैं। सख्त लॉकडाउन के पहले दिन उदयपुर शहर में लोगों ने बाजार में किराना व सब्जी लेने के नाम पर सारे नियम कायदे तोड़ दिए। असल में लोगों की भीड़ मुख्य सब्जी मंडी व मंडी तक पहुंची, जिनको रास्ते में कोई पूछने वाला नहीं था। कुछ स्थानों पर तो पुलिस ने लोगों को वापस लौटाया, फिर भी भीड़ मंडी, धान मंडी, तीज का चौक क्षेत्र में जमा हो गई। सीकर जिले में कोरोना लगातार बढ़ रहा है। बीते 24 घंटे में कोरोना के 602 नए मामले सामने आए हैं। पांच लोग की कोरोना से मौत हो गई। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर अजय चौधरी ने बताया कि सीकर शहर में 116, फतेहपुर क्षेत्र में 12, खंडेला ब्लॉक में 56, कूदन क्षेत्र में 41, लक्ष्मणगढ़ क्षेत्र में 114, नीमका थाना ब्लॉक में 48, पिपराली क्षेत्र में सैंतालीस, श्री माधोपुर ब्लॉक में 120 और दांता क्षेत्र में 48 नए कोरोना पॉजिटिव केस सामने आए हैं। राजस्थान के नर्सिंग कर्मचारियों ने एक बार फिर अपनी मांगों को लेकर आंदोलन खड़ा कर दिया है। राजस्थान नर्सेज एसोसिएशन के आह्वान पर प्रदेश भर के नर्सिंग कर्मचारी काली पट्टी बांधकर अस्पतालों में काम कर रहे हैं। कर्मचारियों की प्रमुख मांगे पदनाम परिवर्तन, समय पर पदोन्नति, संविदा पर लगे हुए नर्सिंग कर्मचारियों को नियमित करने और वेतन विसंगतियों को दूर करने की है। विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया ने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को पत्र लिखकर कहा कि गांव में लोग ना कोरोना की पालना कर रहे हैं और न ही संक्रमित से दूरी रख पा रहे हैं, वहां विस्फोटक स्थिति है। कटारिया ने पत्र में सीएम को बताया कि विगत एक सप्ताह में कोरोना के द्वितीय फेज में शहरों के साथ-साथ गांव में भी संक्रमित देशों की संख्या लगभग 35% तक पहुंच चुकी है। ये स्थिति तो तब है जब वहां जांच की उचित सुविधाएं उपलब्ध नहीं हैं। कोरोना महामारी की दूसरी लहर में संक्रमण से जूझ रहे राजस्थान के लिए एक अच्छी खबर है कि पूरे देश में सबसे ज्यादा वैक्सीन लगाने में हमारा प्रदेश नंबर एक है। यहाँ लगभग एक करोड़ इकतालीस लाख लोगों को वैक्सीन लगाई जा चुकी है। इस हिसाब से राजस्थान में हर पांचवें व्यक्ति को कोरोना का टीका लगा है, लेकिन यही रफ्तार रही तो करीब साढ़े सात करोड़ प्रदेशवासियों को टीका लगाने में करीब दो साल लग जाएंगे। टीका लगाने में दूसरे नंबर पर गुजरात है, वहां अब तक एक करोड़ चालीस लाख वैक्सीन लगाई गई है। कोरोना संक्रमण की चेन तोड़ने के लिए लगाए गए लॉकडाउन के पहले दिन ही जोधपुर कमिश्नरेट की पुलिस ने सख्ती बरतना शुरू कर दिया है। पुलिस ने नई गाइडलाइन की पालना के लिए बिना कारण घरों से बाहर निकलने वाले शहरवासियों से कड़ी पूछताछ कर रही है। कईयों के चालान काटे गए तो कई लोगों को क्वारंटीन सेंटर भेज दिया गया। पुलिस कमिश्नर जोस मोहन ने भी शहर के विभिन्न नाकों पर जाकर वहां की व्यवस्थाएं देखी और आवश्यक दिशा निर्देश दिए।
बीकानेर में रविवार को सभी सेंटर्स पर कोरोना टेस्ट सीमित समय तक ही करने के कारण पॉजिटिव केस में अचानक कमी आई है। सोमवार सुबह की रिपोर्ट में बीकानेर में महज 270 पॉजिटिव केस सामने आए हैं, जबकि शाम की रिपोर्ट आना विशेष है। अकेले पीबीएम अस्पताल के कोविड आउटडोर पर ही 140 पॉजिटिव केस मिले हैं। जोधपुर की बासनी पुलिस ने टेक्सटाइल उद्यमी को विश्वास में लेने के बाद डेढ़ करोड़ रुपए की चपत लगाने वाले एक व्यक्ति को अहमदाबाद से गिरफ्तार किया। मुख्य आरोपी सहित दो अन्य की तलाश के प्रयास किए जा रहे हैं। थानाधिकारी पाना चौधरी ने बताया कि अहमदाबाद के सुनील मानवानी को हिरासत में लिया गया है। वो फर्जी पहचान पत्र से गुप्ता नीरज कुमार बना हुआ था। बीकानेर स्थित पीबीएम हॉस्पिटल में पिचानवे प्रतिशत कोरोना के मरीज भर्ती होने के कारण ऑक्सीजन की सबसे ज्यादा खपत यहीं हो रही है। मर्दाना हॉस्पिटल में सभी वार्ड कोविड रोगियों के लिए खोल देने से अन्य बीमारियों के मरीजों की भर्ती बंद कर दी गई है। कोरोना मरीजों से सभी बेड फुल हो गए हैं। अब केवल गंभीर मरीजों को ही भर्ती किया जा रहा है। रूटीन ऑपरेशन 20 दिन से बंद पड़े हैं। जोधपुर में भारतीय जैन संगठन एवं तेरा पंथ युवक परिषद द्वारा वैक्सीनेशन से पूर्व महावीर उद्यान पावटा में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। तेरा पंथ युवक परिषद के सचिव नितेश जैन ने बताया कि शिविर में महात्मा गांधी अस्पताल के ब्लड बैंक व पारस ब्लड बैंक ने सेवाएं दी। बीकानेर स्थित पीबीएम प्रशासन अब अपनी गलतियां छिपाने के लिए तमाम बहाने बना रहा है। पीबीएम हॉस्पिटल में कैजुअल्टी समेत कई स्थानों पर शनिवार को ऑक्सीजन व बेड उपलब्ध नहीं है और सुविधा के लिए खेद है का नोटिस चस्पा करने के बाद अस्पताल प्रशासन घिरने लगा तो आनन फानन में नोटिस हटा दिया। नोटिस को लेकर सत्ता और विपक्ष एक दूसरे पर हमलावर भी हुए हैं। जोधपुर संभाग में अब तक मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना में दो लाख अड़तीस हजार सात सौ अस्सी परिवारों का पंजीयन किया जा चुका है। इसमें लघु सीमांत कृषक श्रेणी में निन्यानवे हजार चार सौ चौरानवे, आंगनवाड़ी कार्मिक चार सौ, आरडी व पीआर श्रेणी में ग्यारह सौ इक्यावन, अन्य संविदा कार्मिक पाँच हजार आठ सौ बयालीस, गैर सरकारी परिवार छियानवे हजार सात सौ छियासठ का पंजीयन किया जा चुका है और ये प्रक्रिया इकतीस मई तक जारी रहेगी। एक तरफ उखड़ती सांसों के बीच लोगों को अस्पतालों में बेड और ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही है। कई शहरों में रातों रात इमरजेंसी में अस्पताल बनाए जा रहे हैं, लेकिन लूणकरणसर में 10 करोड़ रुपए की लागत से चिकित्सालय के चार भवन बनकर तैयार हैं, लेकिन हैंड ओवर टेक ओवर की प्रक्रिया में सालों लग रहे हैं। आंशिक भवन का काम एक साल से शेष, लेकिन प्रशासन की तत्परता देखिए, इसे एक साल में भी ठीक नहीं कराया जा सका। लॉकडाउन की अवधि में जरूरतमंदों तक भोजन आपूर्ति करने के लिए राज्य सरकार ने नई गाइडलाइन जारी की है और अब महज आठ रुपए प्रति भोजन पैकेट की दर से भामाशाह जरूरतमंदों के लिए भोजन पैकेट्स उपलब्ध करवा सकेंगे। जोधपुर नगर निगम आयुक्त दक्षिण डॉक्टर अमित यादव ने बताया कि भोजन पैकेट्स के लिए भामाशाह से आठ रुपए प्रति पैकेट लिए जाएंगे। वहीं बारह प्रति पैकेट का भुगतान इंदिरा रसोई योजना के बजट से किया जाएगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।